अगर आप कुट्टू की पूरियां और पकॉरियां घाकर बोर हो गए हैं तो चलिए आज बनाते हैं कुछ कुट्टू के चीले यह बहुत ही हेल्डी एप्षिन है और मेरा परसनल फेवरिट है बहुत ही कम इंग्रिदेंस है एजली चीला प्रिपैर वाजाता है यह देख लेट इंग्रिदेंस एक कप लेंगे कुट्टू का आठा की ग्रेटेड थोड़ा सा पानी लेंगे और जाल देंगे 1 cup Buck Wheat or Kuttu का आता और इसमें add कर देंगे Grated लौकी इसमें मैंने 1 4 लौकी को लेकर उसे grate किया है अब हम इसमें डाल देंगे chopped Green Chillies यह मैंने 1 & half Green Chillies यह मैंने 1 & half Green Chillies को अब इसमें आद कर देंगे वन फुल टी स्पून ऑफ सॉल्ट ये सेंधा नमक मैंने लिया है जो हम पास में खा सकते हैं अब इसमें धीरे धीरे वाटर आद करके मैं इसका बाटर बना लूँगी ये देखे पानी डालके मैंने अच्छे से डाइल यूज कर लिया है अब ये बाटर रेडी है ये देखे इस टाइप की फ्लोइंग कंसिस्टेंसी इसकी है इसे ना बहुत जादा थिक रखना है ना बहुत जादा फ्लोइंग रखना है आईए प्रिपार करते हैं चीला उसके अब इसमें हम साइट से थोड़ा सा घी स्प्रिंकल कर देंगे जैसे की चीला काफी क्रिस्पी बनता है अब इसे हम कवर करके सेख लेंगे अराउंट 3-4 मेंट हो गया या या लिट करके चेक कर लेते हैं ये देखे एक दम इजली तावे से से प्रेट हो रहा है यानी चील शिख गया है से फ्लिप कर लेंगे ये देखे ए थोड़ा गुल्डन ब्राउन कलर आ गया है यानी चीला सिख चुका है अब इसे दुसरी साइड से निए थोड़ा सा घी और स्प्रिंकल कर करके और उसे प्रेस करके जिससे कि ये कृस्पी सिख आए अब हमें दुबार से क crispy and healthy और फटाफट बनने वाले कुच्चू और लौकी के चीले एकदम रेडी हैं आप इने जट पट बनाईए और गर्मा गरम खाईए दही या चतनी के साथ अच्चू लौकी और भॉकी टीज किली बनाईए रवाल एक मताईए आप खला शाइए गौकी करा चीले पाल घूक्त खर बनाईए जा घॉ या च्ट प्रॉकीर तो सुच्छ अबरागाई खार टॉक बाहाए बनाएए रिख बनाईए जा दिक और दिख थुच्ति हैं इस आ झाल झाल